नगर निगम चुनाव को लेकर सभी उमीद्वारों में बड़ा ही उत्साह देखने को मिल रहा है वही वरिष्ट अड़ोकेट प्रदीप फोलकर के पास में उमीद्वार आकर उत्साह के साथ अपना फॉर्म भर रहे हैं पार्टी को नाराज न करते हुए उमीद्वारों का यहाँ भी क्याना है कि यदि पार्टी टिकेट देती है तो पार्टी से चुनाव लड़ेंगे और यदि नहीं देती है तो पार्टी को समर्थन करके अपना नाम वापस ले लेंगे वाड क्रमांग 25 से त्यारी कर रहे है युवा नेता आनंद भाटिया द्वारा बताए गया कि उनके पिताजी के समय से वह कॉंग्रिस से जुड़े हैं और आगे भी कॉंग्रिस के साथ कंदे से कंधा मिला कर कॉंग्रिस को मजबूत करेंगे वही उन्होंने बताया कि उनके पिताजी ओम प्रकाश भाटिया भी अपना पूरा जीवन काल कॉंग्रिस को समर्पित कर दिया था आनंद भाटिया जी भी यही मंशा रखते हैं और वहाँ भी अपना पूरा जीवन कॉंग्रिस को समर्पित कर देंगे वहीं भाटिया जी क ही कैंडिडेट को टिकेट मिलेगा उसको समर्थन देकर उसे विजय बनाएंगे उनका क्याना है कि पूर्वो मंत्री जीतु पटवारी पांच नमबर विधान सभा से कद्दावर नेता सत्यनाराइन पटेल जी का भी संड्रक्षन उन्हें प्राप्त हैं उनका क्याना है कि ज वित्रण सड़क समस्या बिजली समस्या ज्वसी बड़ी समस्याओं का भी नेवारण इनके द्वारा किया गया है अब पचास सगर में लड़ूं तो बाट जी पूरा काम देखिए यह राजिन चोदरी ने इनके मूं से बोला है कि यह बाट पचास सगर मुझे टिकेट दिया जाता है तो यह जीतु पटवारी जी के मामा है मैं करीब मेरा पूरे जीवन काल से और मेरे पिताजी के जीवन काल से कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हूँ और वार्ड पचास से तैयारी कर रहा हूँ और अगर पार्टी मुझे वार्ड पचास से लड़ने के लिए टिकेट देती है तो मैं पूरी ताकत लगा के पार् लिटता वक्या बनकाल घायोंगा। मुझे वाड हना पचास से टिकेट दिया जाए। और अगर मुझे किसी कारण Virus Party Ticket नहीं भी देती है तो मैं कि पार्टी को समर्थन करूगा। और कांग्रेस का के जिस पुछ भी एकति को Ticket मिलता है उसके समर्थन में मैं पार्टी को साथ भूगा मेरा नाम आनन बाटिया